नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि पता है, टोटल यहां पे सात आरआरबी का टाइपिंग स्टेटस शो हो चुका है, जिसमें से आप देख पा रहे होंगे एक जम्मू जोन हो गया, चंडीगढ़ जोन, रांची जोन, तिरुवनंतपुरम, चेन्नई, भुवनेश्वर और सिलीगुड़ी। तो टोटल सात ऐसे आरआरबी हैं दोस्तों जिसका टाइपिंग का रिजल्ट यानी टाइपिंग का स्टेटस यहाँ पे शो हो गया है। बाकी बचे हुए चौदह आरआरबी अभी भी हैं जिनका टाइपिंग स्टेटस अभी तक नहीं आया है। दोस्तों आज संडे है और आज वर्किंग आवर नहीं है, सो दोस्तों आज तो रिजल्ट नहीं आएगा, इसके लिए भी आप श्योर हो सकते हो। बाकी दोस्तों कल मंडे है, कल जो, जो भी आरआरबी का वर्किंग आवर होता है उसके दौरान आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगी। लेकिन ये कहना काफ़ी मुश्किल है कि बचे हुए चौदह आरआरबी का एक साथ आपका रिजल्ट यहाँ पे जारी हो जाएगा। देखिए दोस्तों, चूँकि पिछले तीन चार दिनों से ये लोग जो हैं वो गिन गिन करके रिजल्ट दे रहे हैं, कभी एक आरआरबी का, कभी दो आरआरबी का, तो इसी तरह से आपको एक से दो दिनों के भीतर धीरे धीरे करके सभी चौदह आरआरबी का रिजल्ट को देखने को मिलेगा। बाकी एग्जैक्ट कह पाना कि एक ही दिन में चौदह दिन का चौदह आरआरबी का रिजल्ट आ जाएगा, ये संभव नहीं है दोस्तों। अगर बात करें कि कट ऑफ कितना इंक्रीमेंट करेगा टाइपिंग वाला पोस्ट का, तो इस बात को समझने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों। देखिए हर सिक्के का दो पहलू होता है। यहाँ पे अगर हम लेवल लेवल फाइव के ऊपर बात करें, देखिए लेवल फाइव में जितने भी कैंडिडेट टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए यहाँ पे क्वालिफाई हुए हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए नंबर ऑफ़ कैंडिडेट कम है, ठीक है। जो भी कैंडिडेट है वो लेवल फाइव वाले ही हैं। सो दोस्तों यदि आपको ये लग रहा है कि लेवल फाइव का कट ऑफ कम जाएगा, ठीक है, लेकिन सिक्के का दूसरा पहलू को आप समझने का प्रयास कीजिएगा। देखिए लेवल टू के अंदर क्या हो रहा है, लेवल टू के अंदर आपका लेवल फाइव वाले भी जितने कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट हैं वो भी कैंडिडेट यहाँ पे लेवल टू में शॉर्ट लिस्ट है, ठीक है। इस वजह से आप ये कह सकते हो कि लेवल टू में आठ गुना कैंडिडेट ना होकर के यहाँ पे नंबर ऑफ कैंडिडेट की संख्या ज़्यादा है। अब आपको ये लगेगा कि भाई लेवल टू का कटऑफ जो है टाइपिंग वाला पोस्ट का वो अधिक चला जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आपको दोनों बात में काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाएगा। लेकिन यहाँ फिर से आपको समझने का प्रयास करना होगा कि जो कैंडिडेट यहाँ पे लेवल फाइव के लिए टाइपिंग स्किल टेस्ट में क्वालिफाइड हैं वो कहीं ना कहीं अच्छे मार्क्स स्कोर करके रखे हुए हैं। और ये भी आपको पता होना चाहिए कि लेवल फाइव में कई सारे पोस्ट हैं, जैसे senior commercial cum ticket clerk का पोस्ट है जो कि नॉन टाइपिंग है, गुड्स गार्ड का है जो नॉन टाइपिंग है, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट है, उसके बाद junior accounts assistant cum typist है। चार से पाँच तरह का पोस्ट है दोस्तों लेवल फाइव के अंदर। और बाई चांस वो टाइपिंग वाला पोस्ट को क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं मार्क्स अच्छे खासे लाने के बावजूद भी, तो ऐसी स्थिति में नॉन टाइपिंग पोस्ट तो उनको मिल ही जाएगी दोस्तों। सो इस तरह से अगर यहाँ से भी बच जाते हैं तो ऐसी स्थिति में लेवल फोर में तो चलिए कोई सीट नहीं है, काफ़ी कम कम सीट है कुछ जोन में, और लेवल थ्री में तो हर जोन में अच्छी खासी सीटें हैं। तो अगर लेवल फाइव से बच भी जाते हैं ना दोस्तों, तो ऐसी स्थिति में आपका लेवल फाइव के बाद आपका लेवल थ्री में ये लोग सेलेक्टेड हो जाएंगे, ठीक है।
तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली फिर लेवल टू का कट ऑफ डिक्रीज हो जाएगा। हालांकि लेवल टू के अंदर नंबर ऑफ कैंडिडेट की संख्या ज़्यादा है लेवल फाइव के मुकाबले में, क्योंकि जो लेवल फाइव में शॉर्टलिस्ट किए गए हैं यहाँ पे टाइपिंग स्किल टेस्ट के लिए, वो यहाँ लेवल टू में भी शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। तो लेवल टू के अंदर आठ गुना कैंडिडेट ना होकर के दोस्तों इसे आप मान के चल सकते हो कि बारह से तेरह गुना कैंडिडेट हो जाते हैं टाइपिंग स्किल टेस्ट यहाँ पे देने के लिए, ठीक है। चूँकि यूनिकनेस ऑफ कैंडिडेट को मेंटेन किया गया है, रोल नंबर यहाँ पे लेवल टू में रिपीट नहीं हुआ है, तो इस तरह से लेवल टू में नंबर ऑफ कैंडिडेट की संख्या ज़्यादा है। लेकिन दोस्तों जिस तरह मैंने आपको बताया कि जो भी कैंडिडेट लेवल फाइव में शॉर्टलिस्ट हैं वो लेवल फाइव के सभी पोस्टों के लिए कहीं ना कहीं हो जाएंगे और वहाँ से बच खुच के अगर बच भी जाते हैं तो सीधा आपका लेवल थ्री में आ जाएंगे और लेवल थ्री में शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे और इस तरह से दोस्तों फिर लेवल टू का जो कट ऑफ है वो ऑटोमेटिकली डिक्रीज़ कर जाएगा। तो इस तरह कट ऑफ का ये पैमाना है दोस्तों। बाकी देखिए एग्जैक्टली क्या हो पाता है रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा। बाकी आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और आप इन आरआरबी से हैं तो आपका क्या स्टेटस रहा, आप क्वालिफाई हुए या फिर डिसक्वालीफाई, और आपका कितना स्ट्रोक टाइपिंग था, ये कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।